हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आप सभी के प्यारे चैनल BLACKBOARD में। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को। आज हम डिस्कस करेंगे लॉरेंस कोहलबर्ग का नैतिक विकास का सिद्धांत। यह टॉपिक बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। यह टॉपिक शिक्षक भर्ती में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण स्थान रखता है, चाहे CTET हो या किसी भी राज्य का TET हो, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ये टॉपिक इतना इम्पोर्टेंट है कि शिक्षक भर्ती से संबंधित कोई भी एग्ज़ाम होगा तो उसमें दो तीन नंबर का क्वेश्चन ज़रूर देखने को मिलेगा। अगर आप प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर रहे हैं तो आपने खुद ही देखा होगा और पाया भी होगा। तो चलिए आज मैं आपके लिए बहुत ही आसान शब्दों में लॉरेंस कोहलबर्ग का सिद्धांत लेकर आई हूँ।
फ्रेंड्स, वीडियो छोटा ही रहेगा तो आप वीडियो को दो तीन बार देख लीजिएगा, जिससे आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। और वीडियो को।
बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं वीडियो को। लॉरेंस कोहलबर्ग अमेरिका के एक मनोवैज्ञानिक थे, जिन्होंने नैतिकता का सिद्धांत या नैतिक विकास का सिद्धांत यानी Moral Development Theory दिया है। अब आप इसे एक वाक्य में याद रखिए, बहुत ही आसान रहेगा। देखिए कैसे कोहलबर्ग ने नैतिक विकास बताया, कोहलबर्ग ने नैतिक विकास बताया। आप इसे ट्रिक समझ लीजिए, एक वाक्य में याद रखेंगे तो आप कंफ्यूज नहीं होंगे। कोहलबर्ग ने नैतिक विकास बताया, उसके तीन चरण बताए और तीनों चरण के अलग-अलग दो-दो उपचरण हैं जो अभी आपको आगे समझ में आएगा। देखिए, इनकी बुक है the psychology of moral development, जिससे इस सिद्धांत को लिया गया है। ध्यान रखिएगा, ये अमेरिका के मनोवैज्ञानिक हैं, ये वाला क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम में, ध्यान रखिएगा। अगला देखिए, चलिए अब जानते हैं नैतिकता है क्या। नैतिकता मोरालिटी, यह वह गुण है जिससे हमें सही और गलत की पहचान होती है। बच्चा अपने सामाजिक परिवेश से ही नैतिकता और अनैतिकता को जानता है। यह सामाजिक परिवेश वाला पॉइंट यहाँ पर ध्यान रखिएगा, क्योंकि नैतिकता जो है वह अर्जित होती है, जन्मजात नहीं होती है, जैसा कि अगला पॉइंट यही बता रहा है। नैतिक व्यवहार जन्मजात नहीं होता, बल्कि इसे सामाजिक परिवेश से सीखा या अर्जित किया जाता है। तो यह चीज़ ध्यान रखिएगा। इससे क्वेश्चन बनता है कि नैतिकता जो है वह जन्मजात है या अर्जित है, तो आप कंफ्यूज हो सकते हैं। नैतिकता जन्मजात नहीं है, नैतिकता सामाजिक परिवेश से सीखी जाती है यानी अर्जित की जाती है। इन सबको ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स। जब आपसे कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन पूछा जाता है तो इसी तरह के क्वेश्चन बनते हैं। अगर फैक्ट वाला क्वेश्चन रहेगा तो वो तो सीधा ही जैसे कोहलबर्ग का सिद्धांत का नाम क्या है, कितने चरण हैं, उन चरण के नाम क्या है, ये सब पूछ लिया जाता है। अगला देखिए, अगला है कोहलबर्ग ने नैतिक विकास के तीन स्तर दिए हैं। कितने स्तर दिए हैं? तीन। और प्रत्येक स्तर या चरण के दो दो अवस्था बताई हैं। आपसे क्वेश्चन अलग-अलग यहाँ पर पूछा जाता है। स्तर या चरण पूछा जाए तो कितना होगा? तीन होगा। और प्रत्येक चरण में अवस्थाएं कितनी हैं? दो दो। तो कुल मिलाकर कितना हुआ? छः अवस्था हैं और तीन चरण हैं, ध्यान रखिएगा। पहला चरण कौन सा है? देखिए, प्राक रूढ़िगत नैतिकता का स्तर, जिसे पूर्व परंपरागत स्तर भी कहते हैं। हिंदी में इसके दो तीन नाम हैं, तो आप इसे इंग्लिश में ध्यान रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, लेकिन हिंदी भी पढ़ी रहिए। प्री कन्वेंशनल लेवल, इसकी उम्र सीमा है चार से दस वर्ष। ध्यान रखिएगा कितनी उम्र सीमा है, चार से दस वर्ष। अब आप कहेंगे कि चार वर्ष से पहले वाले बच्चों में नैतिकता नहीं होती, नहीं होती, क्योंकि अभी मैंने आपको बताया ना, नैतिकता जन्मजात नहीं है, वह अर्जित की जाती है। तो जो जीरो से चार वर्ष के बालक होंगे उनमें नैतिकता का भाव देखने को नहीं मिलेगा, ध्यान रखिएगा। वह किसी को भी थप्पड़ मार सकते हैं, छोटे बच्चे जो होते हैं, अपने से बड़े को, अपने से छोटे को, या किसी को भी आपने देखा होगा अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो। देखिए अब यह अवस्था क्या कहती है। इस अवस्था में बच्चों को सही गलत के बारे में नहीं पता होता। इस अवस्था में नैतिकता दूसरे लोगों के नियमों के अनुसार होती है। यानी चार से दस वर्ष का जो बालक होगा उसे सही गलत के बारे में पता नहीं होगा। इसमें नैतिकता दूसरे लोगों के नियमों के अनुसार कैसे होगी? जो उसके घर परिवार में सिखाया जाएगा, जो उसके स्कूल में सिखाया जाएगा, जो उसके आस पड़ोस का वातावरण होगा, इन सब के माध्यम से वह नैतिकता सीखेगा। यही है प्राक रूढ़िगत नैतिकता का स्तर, ध्यान रखिएगा, पहला स्तर ये है। अगला देखिए, इसके जो दो अवस्थाएं हैं वे कौन-कौन सी हैं? दंड एवं आज्ञा पालन उन्मुक्ता, जिसे पनिशमेंट एंड ओबीडियंस कहते हैं। अब यह अवस्था क्या कहती है देखिए, इसमें बच्चे की नैतिकता सजा और आज्ञा पालन पर आधारित होती है। चार से दस वर्ष का बालक अपने घर परिवार, स्कूल, अपने वातावरण में जो कुछ देखेगा वही सीखेगा ना, तो वही यहाँ पर कहा गया है। जैसे देखिए, कम आयु व अपरिपक्व होने के कारण बच्चा डरता है कि काम किया जाए या ना किया जाए, और ना किया जाए तो क्यों ना किया जाए, दंड से बचने के लिए। तो यही है दंड एवं आज्ञा पालन अवस्था। अब इसका कीवर्ड देखिए क्या है, अगर नियम नहीं माने तो दंड मिलेगा।
सबसे ज़्यादा यहाँ पर बच्चा दंड से डरता है, ध्यान रखिएगा। जैसे एक क्लास में दो सहेलियाँ आपस में बात कर रही हैं कि टिफ़िन ख़त्म कर लो, नहीं तो टीचर जो है वह बाहर नहीं जाने देगी। तो यहाँ उसे यह शर्त रखी गई है ना कि टिफ़िन ख़त्म करने के बाद ही तुम बाहर जा पाओगी। तो यही है, उसे जो शर्त है वह दंड के रूप में है और वह अपने टीचर की बात मान रही है तो आज्ञा पालन है। इस एग्जाम्पल के माध्यम से आप इजीली ध्यान रख सकते हैं। आपसे अगर एग्ज़ाम में क्वेश्चन आएगा तो आप इस कीवर्ड को ध्यान रखिएगा, अगर नियम नहीं माने तो दंड मिलेगा। अगला देखिए, अगला है साधनात्मक सापेक्षता उन्मुखता, जिसे इंस्ट्रूमेंटल रिलेटिविस्ट इंडिविजुअलिज्म कहते हैं, ध्यान रखिएगा। इसमें जैसा व्यवहार कोई उसके साथ करेगा वैसा ही वह खुद भी करेगा, यानी इसमें जो बालक होगा वह स्वार्थी होगा, जैसा व्यवहार उसके साथ होगा वह वैसा ही करेगा, अच्छा होगा तो अच्छा करेगा, बुरा होगा तो बुरा करेगा। इसलिए इसे जैसे को तैसा अवस्था भी कहते हैं। टिट फॉर टैट इंग्लिश शब्द भी दिया रहता है कभी-कभी, टिट फॉर टैट। आपसे पूछ लिया गया टिट फॉर टैट कौन सी अवस्था में आएगा, तो साधनात्मक सापेक्षता उन्मुक्तावस्था में आएगा। स्तर कौन सा है? पहला स्तर है पूर्व परंपरागत स्तर। इसमें अदला बदली का भाव देखने को मिलता है, आप यह पॉइंट याद रखिएगा, अदला बदली का भाव देखने को मिलता है, यह कीवर्ड होगा आपके लिए। देखिए एग्जाम्पल, एक बच्चे ने दूसरे बच्चे की पेंसिल तोड़ी तो दूसरे बच्चे ने भी उसकी पेंसिल तोड़ दी, जैसे को तैसा। ऐसा आपने बहुत बार देखा होगा। जब हम लोग भी छोटे थे तो ऐसा ही करते थे। अगर आपने किसी को आज पेंसिल दे दी तो आप कल उससे भी पेंसिल मांगेंगे कि मुझे पेंसिल दे दो, कल मैंने तुमको पेंसिल दी थी। तो यही है ये वाली अवस्था, ध्यान रखिएगा। अगला देखिए, रूढ़िगत नैतिकता का स्तर, जिसे परंपरागत स्तर कहते हैं, ये सेकंड स्तर है, ध्यान रखिएगा। से कन्वेंशनल लेवल कहते हैं। इसकी उम्र है 10 से 14 वर्ष, कहीं कहीं 13 भी रहता है, तो आप कंफ्यूज ना होइएगा। इस अवस्था में बच्चा दूसरे लोगों के मानकों को अपने अंदर समावेशित कर लेता है तथा उसी के अकॉर्डिंग सही गलत का निर्णय करता है। यानी यहाँ पर जो दूसरे लोग जैसे समाज आपको जो मानक बताएगा वही आप मानेंगे और उसी के अकॉर्डिंग सही गलत का निर्णय करेंगे। यहाँ पर जो नैतिकता होगी वह समाज के नियमों पर ही निर्भर होगी। यह कीवर्ड है, ध्यान रखिएगा। सेकंड लेवल पर नैतिकता जो होगी वह सिर्फ और सिर्फ समाज के नियमों पर ही निर्भर होगी। पहले वाले में था तो घर वाले भी थोड़ा उस पर कंट्रोल करते थे, लेकिन यहाँ पर जो है वह सिर्फ और सिर्फ समाज का नियम जो कहेगा वही करेगा। देखिए अब इसकी अवस्थाएं क्या कहती हैं। अच्छा लड़का लड़की बनने की उन्मुखता, good boy and good girl. बड़ों की वाहवाही पाने के लिए उनकी बातों का अनुसरण करना। भले ही कार्य करने से फ़ायदा ना हो, लेकिन उस कार्य को करो जिससे छवि अच्छी बनती है। जैसे आपके पड़ोस में एक शर्मा जी हैं, मान लीजिए एग्जाम्पल, और उनका लड़का बहुत अच्छा नंबर लाता है, तो आप भी चाहेंगे कि मैं उसी तरह अच्छा नंबर लाऊं जिससे मुझे भी शाबाशी मिले।
और समाज की वाहवाही मिले, ध्यान रखिएगा इस तरह।
अगला है कानून एवं व्यवस्था उन्मुखता, जिसे हम लॉ एंड ऑर्डर ओरिएंटेशन भी कहते हैं। इसमें बच्चा कानून तथा सामाजिक व्यवस्था को बनाए रखने की भावना विकसित करता है। जैसा कि अभी मैंने आपको बताया ना, इसमें जो है समाज के नियमों को ही मानना होगा। अब इसके लिए कीवर्ड क्या है देखिए, कर्तव्यों को पूरा करना लेकिन कानून के नियमों को ध्यान में रखकर। जैसे एग्जाम्पल समझिए, कोई आपसे कह रहा है कि आप नकल कर लो, तो आपने अपना निर्णय खुद लिया और समाज के नियमों के अनुसार लिया कि मैं नकल नहीं करूँगा। समाज का नियम भी यही कहता है कि आपको नकल नहीं करना चाहिए। इस तरह एग्जाम्पल के माध्यम से ध्यान रखिए। अगला देखिए, अगला है तीसरा स्तर, लास्ट वाला, जिसे कहते हैं उत्तर रूढ़िगत नैतिकता या उत्तर परंपरागत स्तर। इसे पोस्ट कन्वेंशनल लेवल कहते हैं। ये तेरह वर्ष से ऊपर बालकों में आता है। देखिए कैसे इसमें डिसीजन खुद से लिए जाते हैं, ना कि समाज के जरिए कि क्या सही है और क्या गलत है। कीवर्ड क्या है इसका? नैतिकता खुद से डिसाइड करना। यही यहाँ पर कहा गया है कि आप जो डिसीजन होगा वह खुद के हिसाब से लेंगे, ना कि समाज के ज़रिए से लेंगे कि समाज के हिसाब से क्या सही है और क्या गलत है। नैतिकता का सबसे हाई लेवल है ये वाला स्तर, ध्यान रखिएगा। अब इसकी जो अवस्थाएं हैं देखिए वह क्या कहती हैं। सामाजिक अनुबंध उन्मुखता, जिसे सोशल कॉन्ट्रैक्ट ओरिएंटेशन भी कहते हैं। सामाजिक व्यवस्था और अपने स्वयं के अधिकारों में बैलेंस। कानून व नियमों का लचीलापन, अगर नियम से नुकसान हो तो नियम तोड़ दें, यह इसके कीवर्ड हैं, ध्यान रखिएगा।
कीवर्ड हैं, क्या कह रहा है? सामाजिक व्यवस्था और अपने स्वयं के अधिकारों में बैलेंस, यानी जो समाज के नियम हैं वह क्या कह रहे हैं और जो आपका विचार है, आपका अधिकार है, उसके हिसाब से क्या सही है, दोनों में बैलेंस बनाकर चलना। कानून व नियमों का लचीलापन, अगर कानून और नियम लचीले नहीं हैं तो उन्हें तोड़ दीजिए, इससे अगर आपको लग रहा है कि नुकसान हो रहा है। जैसे देखिए, इसमें बच्चे यह मानते हैं कि नियम लोगों के लिए भले हैं, अगर किसी नियम से किसी का नुकसान होता है तो ऐसे नियमों को तोड़ देना चाहिए। जैसे अगर आप रास्ते में जा रहे हैं, रेड लाइट है, तो आपने देखा वहाँ पर कोई व्यक्ति एकदम मरने की कगार पर पड़ा हुआ है, उसका एक्सीडेंट हो गया है, तो नियम क्या कहता है, आपको रेड लाइट सिग्नल नहीं तोड़ना है। लेकिन आपके जो अंदर की नैतिकता है, आपके अंदर का जो नियम है, वह क्या कहेगा? कहेगा कि पहले उस व्यक्ति की जान बचाओ, नियम भले ही टूट जाए। तो इस एग्जाम्पल के माध्यम से आप समझ सकते हैं। अगला देखिए, अगला है सार्वभौमिक नीतिपरक उन्मुखता, जिसे यूनिवर्सल एथिकल प्रिंसिपल ओरिएंटेशन भी कहते हैं। जैसे देखिए, इसमें बच्चे दूसरे के विचारों से नहीं बल्कि अपने खुद के मानकों के अनुसार व्यवहार करते हैं। जैसे स्वयं नियम बनाना, मैं भूखा रह लूँगा लेकिन दूसरे खा लें, ये इसका कीवर्ड है। स्वयं नियम बनाना, मैं भूखा रह लूँगा लेकिन दूसरे खा लें। अब जैसे यह वाला जो चरण है वह थोड़ा डिफ़िकल्ट है, यानी यहाँ पर परोपकार की भावना को सर्वोपरि माना गया है। आप उपकार ही उपकार करेंगे। जैसे एक भगत सिंह वाला एग्जाम्पल ले लीजिए, उन्होंने आज़ादी के लिए अपना जीवन दांव पर लगा दिया। इस तरह आप इसे समझ सकते हैं। इस वाली अवस्था में व्यक्ति कम ही पहुंच पाते हैं, ध्यान रखिएगा। अगला देखिए, अगला है अभ्यास प्रश्न। क्या कहता है? नैतिक विकास के सिद्धांत के किस चरण पर बच्चों के नैतिक तर्क दंड से बचने हेतु आज्ञाकारी होने पर आधारित होते हैं? बहुत ही आसान क्वेश्चन है, अभी मैंने आपको समझाया है। पूर्व नैतिक स्तर, नैतिक स्तर, उत्तर नैतिक स्तर या संज्ञान नैतिक स्तर, इनमें से कौन सा इस प्रश्न का सही आंसर होगा उसे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो कैसे लगा यह भी बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए BLACKBOARD चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you friends.